हाय स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? नमस्कार, मैं एल एम शर्मा फिर से आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि हम लोग Khortha M C Q practice series को पढ़ रहे हैं और यह सीरीज नंबर एट है। अभी तक हम सीरीज नंबर एक से लेकर सात तक बहुत ही अच्छे तरह से डिस्कस कर लिए हैं। यदि आप उन सारे वीडियो को नहीं देखें तो जाकर जरूर देखें। आज के इस लेक्चर में हम आँखिक गीत का पार्ट थ्री को डिस्कस करेंगे। आँखिक गीत का पार्ट वन और पार्ट टू अच्छे से डिस्कस कर लिए हैं, जिसमें हम लगभग हंड्रेड प्लस क्वेश्चन को डिस्कस कर चुके हैं। यदि आप उस लेक्चर को नहीं देखें तो ज़रूर देखें, उसके बाद ही इस वीडियो लेक्चर को देखेंगे। तो आँखिक गीत का पार्ट थ्री के अंतर्गत में भी हम लगभग पचास क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। ठीक है, इसमें हम क्वेश्चंस पर फोकस करते हैं। यदि आप डिटेल वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे प्ले स्टोर पे जाकर टोटल खोरठा का सिलेबस कंप्लीट करा दिया गया है, बहुत ही बेहतरीन तरीके से कंप्लीट कराया गया है, आप उसे जाकर देख सकते हैं। तो आँखिक गीत का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देख लेते हैं कि इनके जो लेखक है उनका नाम है श्रीनिवास पानूरी। इनका जन्म हुआ है पच्चीस बारह उन्नीस सौ बीस ईस्वी को, मृत्यु हुआ है सात दस उन्नीस सौ छियासी को। जन्म स्थान है बरवाडा धनबाद। पिता का नाम है शालिग्राम पानूरी और माताजी का नाम है दुखनी देवी। प्यार से इनके जो है घर का पुकारू नाम जो है वह चीनिवास है। क्या है? चीनिवास है। आँखिक गीत का प्रकाशन वर्ष जो है दो हज़ार ग्यारह है। आँखिक गीत का जो भूमिका है वो लिखे हैं नारायण महतो और प्रकाशक भी है नारायण महतो। मुद्रक की बात की जाए तो किसान प्रिंटिंग प्रेस कल्याणपुर बरवाडा धनबाद में प्रिंट हुआ है। इसमें टोटल इकहत्तर कविता है और टोटल ग्यारह इसमें क्षणिका है। इसमें विभिन्न टाइप के कविता है, जैसे आत्मनिर्भर आत्माभिव्यक्ति पर कविता है, नारी सौंदर्य और प्रेम चित्रण पर कविता है, प्रकृति प्रेम पर आधारित कविता है, राष्ट्रीय और सांस्कृतिक जागरण पर कविता है, रहस्यवाद पर है, स्वच्छंदवाद पर कविता है, कल्पना पर आधारित बहुत सारी कविता इसमें है और दार्शनिक विचार पर आधारित भी बहुत सारी इसमें कविता है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है आखिरी गीत का पार्ट थ्री का कि सुइन ककर कंठे गान कविता में काबिल मूल भाव की हक है। ऑप्शन में है कवि रचना प्रभाव के बखान है, भावना के कृपा के बखान है, प्राकृतिक लीला के बखान है, सांगीतिक अजगुत प्रभाव कर बखान है। तो सुइन ककर कंठे गान में इसका जो मूल भाव है प्रकृति के लीला का बखान है कि यह जो प्रकृति है उसका लीला जो है अपरंपार है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है नूतन शिशु मधुर हासी फूटल बूढ़ी कोरे, एकर लिखित अर्थ की है के?
कि नूतन मतलब होता है नया, शिशु मतलब शिशु का, मधुर हंसी फुटल मतलब जो मधुर मुस्कान फूटा, बूढ़ी कोरे कि मतलब बूढ़ी के कोरा में, मतलब जो लगभग बूढ़ी हो चुका था उसको एक मतलब समझिए नया बेटा मिल गया है, ठीक है, नया बच्चे का जन्म हुआ है। ऑप्शन में है बांझी जेने के बूढ़ती काले माए बने के, पुरान बुढ़ाइल भाषा खोरठाए नवा रचना फूल फूलते के, नाती नतनी खेलवे के खुशी से बेहाल एक बूढ़ी के, नवा छुआ के कोरा लेके बूढ़ी के खुश हवे के। तो नूतन शिशु मधुर हंसी फुटल का अर्थ हुआ कि जो पुरान बुढ़ाइल भाषा था खोरठा उसे एक नया फूल फूल गया है, नया बेटा मिल गया है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एके तो करेला कविता से कवि की कहल खोजल हथ। ऑप्शन में है एके तो करेला, या जो लाइन है इसके माध्यम से कवि क्या कहना चाहते हैं? अपन लूर जंगरा ले भीनू बेसी करे के साथ फल नाय हुए है, कि अपना जो लूर है, अपना जो लूर लांगर है उससे ज्यादा कुछ करोगे तो उससे कुछ ज्यादा सफलता नहीं मिलती है। नेक्स्ट है महान लक्ष्य के पावे खातिर मन प्राण वाणी से शुद्ध होवे के चाहिए। यदि महान लक्ष्य चाहिए तो मन और वाणी से शुद्ध होना चाहिए, मन में अच्छा विचार होना चाहिए, लोगों के प्रति अच्छा विचार होना चाहिए। तीसरा ऑप्शन है पागल आदमी को उटपटांग काम करे के, तो ये तो होगा नहीं। ऑप्शन ए और बी सही है, तो ऑप्शन नंबर फाइनल क्या डी सही होगा, ए और बी दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, खपरी से महासागर छींटे के बिंबे कवि कौन भाव के फरिज करल हत। खपरी मतलब होता है खपड़ा से, अब महासागर मतलब समुद्र, कोई खपड़ा से समुद्र को सुखा सकता है? नहीं। तो इसके माध्यम से कवि क्या कहना चाहते हैं? ऑप्शन में समुद्र के खपरी से छीटल नहीं जा पा रहे, पागल आदमी कुछो असोठा अजगुत करे पारे, छोट सोच से महान काम हवे ना पारे, समुद्र छिटेटा असंभव काम हके। तो इसका रियल जो भाव है, अर्थ हुआ कि सोच, छोट सोच से महान काम हवे ना पारे, मतलब छोट यदि सोच छोटा है तो आप कभी भी महान नहीं बन सकते, महान काम को कर नहीं सकते। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंगूर लते सीम फरे के बीम में कौन भाव नुकायल है? आप ही समझिए, अंगूर का जो लत होता है उसमें यदि सीम फरे, सीम एक प्रकार का सब्जी आपको मालूम होगा कि अंगूर के लत में सीम फरे, इसका अर्थ क्या हुआ, इसमें क्या भाव छिपा है? ऑप्शन में है उचित परिणाम नाय हवे के, धोखा है जाए के, बीजे दोष आए जाए के, ए और बी दो। तो इसका ए और बी दोनों आंसर होगा कि जैसा हम सोचे वैसा परिणाम नहीं मिला, धोखा हो जाना। ठीक है, अंगूर के लत में यदि सीम फरेगा तो आदमी के साथ धोखा ही हुआ ना। तो ऑप्शन नंबर ए और बी इसका सही आंसर होगा। ऑप्शन नंबर डी इसका फाइनल आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अनंत लोके के राही से कवि की माने है कि अनंत लोक का जो राही है इसके माध्यम से कवि क्या समझते हैं, क्या मानते हैं। ऑप्शन में महान काम से जेकर नाम अमर भाई जा है, जे स्वर्गे ऊंचा थान पावे के हकदार बने, जे अंतरिक्ष में सैर करे, जे मोक्ष पाए के भगवान के शरणे जाए पारे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए, महान काम से जेकर नाम अमर भाई जा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सखी तो रूपे के शोर कविता कौन भावे के कविता हक है। ठीक है, तो सखी यहाँ पे कवि ने प्रकृति को कहा, किसको कहा? प्रकृति को कहा है। ठीक है, तो ऑप्शन में है प्रकृति प्रेम के छायावादी कविता है, श्रृंगार भावे के रहस्यवादी कविता, विचित्र भावे के कविता, यथार्थवादी प्रेम कविता। तो ऑप्शन नंबर ये इसका सही होगा, प्रकृति प्रेम के छायावादी कविता। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, तो रूपे के शोर से माने की निकले हैं, मतलब तुम्हारे रूप के शोर से जो है इसका अर्थ क्या निकलता है। ऑप्शन में है कवि प्रेमिका के रूपे चर्चा के जोर है, कवि के प्रेमिका ढेर सुंदर होवे के बात है, प्रकृति कने कने पसरल अनुपम सुंदर है, इसके बारे में बताया गया है, प्रकृति के रूप के बारे में बताया गया है। नेक्स्ट है कवि सखी के दे के चाहनाक भाव है, मतलब कवि अपने सखी को देख के चहक जाता है, मतलब आश्चर्य हो जाता है। तो तो रूपे शोर के अर्थ जो हुआ प्रकृति के जो विराट रूप है, इधर उधर पसरा हुआ है, फैला हुआ है, उसके अनुपम सुंदरता के बारे में जो है बखान करते हैं यहाँ पे कवि। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सखी तो रूपे के शोर कविताएं कवि प्रकृति कौन दृश्य से मोहित है। ऑप्शन में मेघ अनवल से मंजूर नाच देखे के, बदरिक टोना ऊपर सूरजू के रंप से उत्पन्न सुंदर से, आपन धनी करिया चूल्हे के सुंदर से, आपन धनी के घेचा सोना हाइट से। तो सखी तो रूपे के शोर में जो है कवि इसमें बताते हैं कि जो जब सूरज उगता है और बादल का टुकड़ा से टकराता है तो बादल के साइड साइड में जो किरण फूटता है वो सोना की तरह दिखता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा, बदरी टोना ऊपर सूरज रंप मतलब किरण से उत्पन्न सुंदर से। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सखी तो रूप शोर कविते कवि सखी संबोधन ककरा करल है। तो इस पंक्ति में सखी जो है कवि जो है प्रकृति को करते हैं, प्रकृति के। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, काने फूले कविता कैसन रचना है? काने फूले, काने फूले मतलब कान में फूल। ऑप्शन में है प्रकृति प्रेम कविता, शुद्ध श्रृंगार भावी कविता, भोड़ो भावी कविता, रूपवादी कविता। ठीक है, तो ये जो है शुद्ध श्रृंगार भाव का कविता है। ठीक है, काने फूल, इसमें जो है एक अपनी प्रेमिका के बारे में बखान करते हैं कि उसके कान में फूल है, नाक में फूल है, हर जगह फूल ही फूल है, उसका पूरा यौवन फूल है, इसके बारे में बताते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काने फूल कविता में कवि ककर बखान करल हथ? ऑप्शन में एगो नचनी के ढरनच के, रूप जवानी से अछल बछल एक छिनार जनी के, प्रकृति कने कने पसरा अनुपम सुंदर के, धनिक फुटल रूपे सुंदर देख उठल भाव के। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा, धनिक फुटल रूपे के सुंदर देख उठल भाव के। ठीक है, धनिक मतलब अपनी प्रेमिका। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, फूले फुटल फूल देखी तजे तजे गे धानी आज नदी कूल, ई पंगत के निहित भाव की है क्या? ऑप्शन में आपन धनिक रूप अदा देख के कवि मन बहको है, बागीचा के सुंदर फूल रिझाए कवि के तोरे के मन करो है कि बगीचा का जो सुंदर फूल है उसको देख के कवि को तोड़ने का मन करता है। आपन धनिक रूप अदा देख के कवि मन बहको मतलब अपना प्रेमिका के जो रूप है, अदा है, यौवन है, उसको देख के कवि का मन बहकता है। तीसरा ऑप्शन है अपन धनी के नदी किनारा ले जा है कि अपन धनी के नदी के किनारे लेके जाता है। नदी के धारे सुंदर सुंदर फूल बोहाए के आओ है कि नदी के किनारे सुंदर सुंदर फूल जो है विसर्जन करके आते हैं। तो इसका सही आंसर होगा अपन धनी के रूप अदा देख के कवि के मन बहको है, मतलब कवि जब अपनी प्रेमिका का रूप अदा को देखता है तो उसका मन बहकने लगता है। ऑप्शन नंबर ये सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, काखे पानी कविता कैसन भाव फरिच करे है? ऑप्शन में नारी के मेहनत भरल जिंदगी के, कठिन मेहनत बीचे जनी के जनियाली गुण प्रकट हुए के, एगो देहाते जनी के दारुण दशा के सभे। तो काखे पानी में जो है कवि है एक जो औरत का दुख है, दर्द है, उसके बारे में बखान करते हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका फाइनल आंसर सही होगा। नेक्स्ट है, काखे पानी कविता में कौन अलंकार सुंदर प्रयोग है? ऑप्शन में है एक सुरवा अनुप्रास का, पटतैर मतलब उपमा अलंकार का, चार मुड़िया मतलब श्लेष अलंकार का, दो मुहिया अमक अलंकार का। तो काखे पानी में जो है चार मुड़िया अर्थात श्लेष अलंकार का अच्छा प्रयोग किए हैं यहाँ पे कवि महोदय पानूरी जी ने। ऑप्शन नंबर सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, काखे पानी कविता में पानी शब्द के कई और कौन कौन अर्थ प्रयोग है? ऑप्शन में है अर्थात पानी का क्या क्या अर्थ होता है। तो ऑप्शन में दो अर्थ है, साधारण पानी और लाज। तीन अर्थ है, पानी, लाज और परेशानी। तीसरा है चार अर्थ है, पानी, लाज, परेशानी और बातरस। एक अर्थ पानी। तो पानी का इसमें तीन अर्थ है। पानी का मतलब नॉर्मल पानी हुआ, पानी का मतलब लज्जा भी होता है, और पानी पानी हो जाना मतलब परेशान हो जाना। ठीक है, तो तीन अर्थ है इसमें, पानी, लाज और परेशानी। तो ऑप्शन नंबर बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कांखे पानी कविता में कौन खोरठा के आहनाक मुहावरा प्रयोग है? ऑप्शन में धानी के जाने के, जीव पानी हवे के, हाय निसार हवे के, कोनो ना। तो कांखे पानी में जीव पानी हवे के जो कहावत है उसका प्रयोग हुआ है। तो ऑप्शन नंबर बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बाहरे रोद कौन भाव के रसे के कविता हके, माने बाहरे रोद भीतरे रोद इस तरह से कविता है या, तो इसमें कौन सा भाव छुपा हुआ है? ऑप्शन में श्रृंगार, करुण, अजगुत, हासी ठंडा। तो इसमें जो है आपका श्रृंगार रस का भाव छुपा हुआ है, किसमें? बाहरे रोद में। ऑप्शन नंबर ये सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बाहरे रोद कविता के भाव मरम की हक है, कि बाहरे रोद में जो कविता का अर्थ क्या है? ऑप्शन में बाहर भीतर सब ठावे रोद रहलो बादे कवि धानी हासे है, कि बाहर भीतर मतलब धूप होने के बावजूद भी जो है कवि का जो प्रेमिका है वह हंसती है। दूसरा ऑप्शन है सब दन से विपरीत और कष्ट के दशाहूं धनिक मधार संग सुख दे है, कि हर तरफ परेशानी और विपत्ति होने के बावजूद भी जब कवि अपनी प्रेमिका के पास जाता है, संग जाता है, तो उसको सुख की अनुभूति होती है। ठीक है। तीसरा ऑप्शन है रोदे के दिने शौकीन जैनी सनो पाउडर लगा के रिझो है, मतलब धूप के दिन में जो है जैनी सब पाउडर लगा के रिझाने का काम करती है, तो ये तो होगा नहीं। ऑप्शन नंबर ये भी नहीं होगा। ऑप्शन नंबर डी देखते हैं, रोदे के दिने घासे शीत ना ठहरे, मतलब जो है शीत के घास में सॉरी घास में शीत नहीं ठहरता है, तो ये भी नहीं होगा। तो ऑप्शन नंबर बी सही है, सब धन से विपरीत और कष्ट के दशाहूं धनी के माधर संग सुख दे, मतलब सभी तरह से परेशान होने के बावजूद भी प्रेमिका के संग सुख का अनुभूति होता है। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, तोर ऐसन धन के कविता में कवि पानुरी जी की कहल हथ, मतलब तुम्हारे जैसे धन से के माध्यम से कवि क्या कहना चाहते हैं? ऑप्शन में कवि अपन पुरना सच्चा प्रेमिका के ना अपनावा के भूल से पछतावा है, कवि अपन प्रेमिका के दगाबाजी से दुखी है, कवि के बोर्ड संपत्ति हेला से हेराए जाके दुख है, ये भी गलत है। कवि के मन अस्थिर है, ये भी गलत है। तो रेशन धन के माध्यम से कवि को अफसोस है कि अपनी पुरानी प्रेमिका को वह छोड़ देते हैं, अपना नहीं पाने का भूल के एहसास होता है उनको। ऑप्शन नंबर ये सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बिछा के डंक जैसन तकलीफ कवि के कैसे हो है, मतलब बिच्छू के डंक जैसा कवि को तकलीफ कैसे होता है? तो ऑप्शन में है कवि अपन पुरना सच्चा प्रेमिका के जखन बिस, बिसरे के चेष्टा करे है, कवि अपन प्रेमिका के दगाबाजी के याद करे के, कवि बोर्ड संपत्ति हेराए जाए के, कवि अपन गरीबी के याद करके। तो बी, डी और सी नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? बिच्छू का डंक का एहसास उनको तब होता है जब अपनी पुरानी सच्ची प्रेमिका के बिछड़ने का जो होता है उस समय को जब वो याद करते हैं। तो ऑप्शन नंबर ये सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, चमकल ककर गालेक लाली कविता में कवि पानुरी जी की कहल हत, मतलब ऑप्शन में कवि अपन गीते के रचना के भीनु भीनु असर से इंगित करल हत, कवि कविता सुन के ओकर प्रेमिका बड़ी खुश है, प्राकृतिक भिन्न भिन्न रंग से गीत बने हैं, कवि अपन रचना के लोकप्रिय हवे से नितरा है। तो चमकल ककर गाले लाली के माध्यम से पानुरी जी कहना चाहते हैं कि उनका जो रचना है, जो गीत है, उसका भिन्न भिन्न असर को जो प्रभाव पड़ रहा है उसके बारे में कवि यहाँ पे बताते हैं। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ककर हृदय जबरल भाव पाइल अपन वाणी से कवि की कहल है। ऑप्शन में कवि अपना रचना से कते के हिया से जरवे है, ठीक है, कि आ, कवि अपने रचना करने से हिया मतलब होता है दिल, बहुत सारे आ, लोगों का दिल को जलाते हैं। दूसरा ऑप्शन है कवि कविता चिपल चतायल लोके के हिया के दर्दे का आवाज बने हैं, कि कवि का जो कविता है वह शोषित वर्गों का दिल का आवाज है। तीसरा माने खट्टी मेटवे के लेल कवि कविता बड़ी जुगतर है, कि खुटकटी मिटाने के लिए जो है यह एक बहुत अच्छा उपाय है। कवि गीत गाए गाए के लोग के रिझवे है, कवि जो है गीत गा गा के लोगों को रिझाने का काम करता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी सही होगा। कविता के माध्यम से जो कवि हैं शोषित वर्ग, मजदूर वर्ग, किसान वर्ग के दिल का दर्द को लिखने का काम करते हैं। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आज हमर मने परल कविता के जैर भाव हके। ऑप्शन में है एक पथिक से नदी घाटे संयोग से भेल भेंट के बखान है, बिरहिनी जेनी से भेंट भेल के बखान है, अपन पुरना संगी से भेंट भेल के बखान है, नदी के धारा के वर्णन है। तो आज हमर मने परल में जो है कवि को एक पथिक से जो नदी घाट में उनका संयोग से मेल होता है, भेंट होता है, उसके बारे में इसमें बखान है। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कवि श्रीनिवास पानुरी परदेश से घार घोरी एक पथिक से भेटाए याद के बखान कौन कविता में करल हत। मतलब कवि श्रीनिवास पानुरी जब वापस घर घूम के आते हैं तो उन्हें एक पथिक से भेंट होता है। यह जो भाव है यह किस कविता में वो लिखे हैं। ऑप्शन में है बहुत दिन बाद भेल, तोर यादें हमें सखी, आज हमें मने परल, परदेसी तोर घर कहाँ। तो यह जो लिखे हैं वह है आज हमें मने परल। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कवि आज हमर मने परल कविता में एक पथिक से कहाँ भेटा है। कि आज हमर मने परल में कवि जो है पथिक से कहाँ पे मिलते हैं। ऑप्शन में रेल बोगी में, पेठिया बाजार में, विदेशे में, नदी घाटे में। तो वो नदी के घाट पर मिलते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी डी सही होगा, नदी के घाट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, खोरठा हाय खोरठा कविता कवि श्रीनिवास पानुरी जी की कहे खोजल हत। कि खोरठा हाय खोरठा में जो श्रीनिवास पानुरी जी क्या कहना चाहते हैं। ऑप्शन में है खोरठा वासी सबके खोरठा दे के हला के है, दूसरा खोरठा एगो कमजोर भाषा हके, खोरठा खोरठा करके हरनट हो गेल है, कवि अपन भाषा खोरठा के घिन करे है। तो इसमें जो है खोरठा है, खोरठा में कवि कहना चाहते हैं कि जो खोरठा वासी है सबके खोरठा के दे के हेलाक मतलब उदासीनता है, उन्हीं का उनको दुख है कि जो खोरठा वासी वही खोरठा से प्रेम नहीं करते, अपनी मात्रा मातृभाषा से प्रेम नहीं करते हैं। तो ऑप्शन नंबर ये सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मायक ऊपर ममता नाय, श्रद्धा भक्ति प्यार, उ तो धरती एगो रंगे डूबल सियार। इसका अर्थ हुआ माँ के ऊपर यदि ममता नहीं है, अपनी माँ के ऊपर दया नहीं है, श्रद्धा नहीं है, भक्ति नहीं है, प्यार नहीं है, तो वो तो ई धरती मतलब वो जो आदमी है इस धरती पर एगो रंगे डूबल सियार, जिस तरह से रंग में डूबकर सियार अपने आप को बाघ समझने लगता है, ठीक, मजबूत समझने लगता है, उसी प्रकार से वो आदमी अपने आप को समझ रहा है। ठीक है, ऊपर पंक्ति के भावार्थ की हुआ है, इसका अर्थ क्या है? ऑप्शन में है जे अपन माय के नाय माने तकर कोनो मान नाय। दूसरा ऑप्शन है जे माय माटी मातृभाषा से प्रेम नाय करे से रांगा सियार हवे। सियार के अपन माय बाप से प्रेम नाय रहे, संसारे ऐसा लोग बेसी हत जब माय से श्रद्धा भक्ति नाय राखे। तो इसका अर्थ हुआ कि जे माय माटी मातृभाषा से प्रेम नाय करे से रांगा सियार हुए। मतलब हर इंसान को माँ अपने माटी से, अपनी माता से, अपनी भाषा से प्रेम करना चाहिए। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमृत छोड़ लालसा जूठा चाटे के, एकर में कवि ककर ऊपर फिंगाठी करल है। फिंगाठी मतलब व्यंग, मतलब अमृत को छोड़कर जूठा को चाटने का इच्छा है, लालसा है। ऑप्शन में है अपन हक के नाय बूझे वाला के, अपन भाषा छोड़ दोसर के भाषा के नाम दिए वाला के, भिखारी सबके ऊपर, धोबी कुकुर ऊपर। तो इसमें जो है अपन भाषा छोड़ के दूसर भाषा के मान दिए वाला के ऊपर कवि यहाँ पे व्यंग करते हैं कि उस उसे अमृत छोड़कर जूठा चाटने का आदत हो गया, इच्छा हो गया रहता है, लालसा रहता है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जाग जाग कविताएं कवि ककरा जागे के हाँक दिल है। मतलब जाग जाग जो कविता है इसमें कवि किसे जगाना चाहता है? ऑप्शन में है शोषित पीड़ित चेठाहारा सर्वहारा बेगत के, सुतल छुआ सबके, देशक फौज के, देशक नेता सबके। तो इसमें जाग जाग कविता में जो है शोषित वर्ग को, मजदूर वर्ग को, किसान वर्ग को जिसका लगातार शोषण हो रहा है उसे जगाने का प्रयास करते हैं अपने कविता के माध्यम से कवि जी। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानुषिक बच्चा तोहू तोरो देही वह लोहू तोहू चिन्हे मिरिग रेहू साप छछुंदर खाए नाय, एकर जैर भाव बतावा। कि इसमें कवि कहते हैं मनुष्य के बच्चा तुम, मतलब तुम भी मनुष्य का बच्चा हो, तुम भी आदमी का ही संतान हो। तोरो देही वह लोहू मतलब तुम्हारे शरीर में भी वही लोहू है, लोहू मतलब वही खून है। तुहू चिन्हे मिरिग रेहू सांप, कि तुम भी पहचानते हो कि क्या रेहू का मछली है, कौन सांप है, क्या मुर्गी है।
तो आगे कहते हैं छुछुंदर खाए ना ना, मतलब तुम कोई सांप छुछुंदर नहीं खाते हो, तुम भी वही खाते पीते हो जो वो लोग खाते हैं, तुम भी इंसान हो, तुम्हारे शरीर में भी खून है, फिर क्यों डरते हो, क्यों शोषित हो रहे हो, उठो, जागो और आ, लोगों से आगे बढ़ो, बदला लो जो तुम्हें तुम्हारे साथ गलत कर रहे हो उसके साथ। ठीक है, कवि ये कहना चाहते हैं। ऑप्शन में है सांप छुछुंदर छोड़ बेस से मछली खा के प्रेरणा दे हत, ये तो होगा नहीं। दबल कुचल के अपन ताकत और स्वाभिमान जगवे कहो हत, तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जाग जाग कैसन कविता हकै? ऑप्शन में छायावादी, रहस्यवादी, भाववादी, यथार्थवादी और जनवादी। तो जग जाग जो है यह यथार्थवादी और जनवादी कविता है, मतलब जन आंदोलित करने वाली कविता है, लोगों को जगाने वाला कविता है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कते पाल में धा, धारम सती कफन बांध बहरो पथिक, ई इंडिलवे में कवि की कहल है? ऑप्शन में सांप छुछुंदर छोड़ बेस बेस मछली खाए के प्रेरणा दे हत, ये तो होगा नहीं। डबल कुचल के अपन ताकत और स्वाभिमान जगवे कहो हत, ठीक है, यही इसका सही आंसर होगा, option number B. Next question है आपका, एखुन हमर काने नुपुर कविता कौन भावे कविता हक है? मतलब एखुन हमर काने नुपुर के माध्यम से कविता कौन से भाव को बताना चाहते हैं? नेक्स्ट है छायावादी वियोग श्रृंगार, रहस्यवादी अध्यात्म भावे के, भाववादी भोड़ो भावे के, यथार्थवादी वासना भावे के। तो ऑप्शन नंबर इसका ये सही होगा, इसमें छायावादी और वियोग श्रृंगार के बारे में कवि बताते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एखुन हमर काने नुपुर कविताएं कवि की याद करके रिझे है, मतलब इस कविता के माध्यम से क्या याद करके कवि रिझते हैं? ऑप्शन में अपन पुराना प्रेमिका संगे बीतल दिन के मिलन सुख के, अपन जिंदगी संगे जवानी दिन के याद करके, प्रकृति के सुंदर के याद करके, अपन बगीचा सुंदर के याद करके। तो इसका सही आंसर होगा यहाँ पे प्रकृति के सुंदर के सुंदरता का याद करके देख के खुश होता है यहाँ पे कवि। ऑप्शन नंबर डी सी सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एखुन हमर काने नुपुर कविता मूल मरम की हके? ऑप्शन में है जे ककरो से सच्चा प्रेम करे तकरा जौनगी नाय भूले पारे, पायल के रुंझुन सबके बेस लागे है, कवि भगवान सजीला रूप के याद करके शांति पावे है, कवि प्रकृति सुंदर रूप के देख के रिझे है। तो ऑप्शन नंबर डी सही होगा कि जो प्रकृति का रूप है उसको देख के कवि खुश होते हैं, एकदम मोहित हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ई दुनिया के विचित्र खेल ई कैसन कविता हक है? ऑप्शन में छायावादी, रहस्यवादी, भाववादी, यथार्थवादी। तो ई दुनिया के विचित्र खेल या जो है आपका यथार्थवादी कविता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ई दुनिया के विचित्र खेल कविता कवि की कहल हत? ऑप्शन में है ठग बेईमान कपटी सबके बोलबाला, राचा मेहतनिया सबके जाला, दुनिया के विरोधाभासी रीति के ऊपर फिंगाठी मारल है, सुख सुविधा सम्मान बेईमान दूसर सबके खातिर ईमानदार के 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 पूछे। मतलब यहाँ पे बताने की कोशिश की है ईमानदार लोग का जो जिंदगी है अभी भी काफी कष्ट में है, जो बेईमान नहीं करता है, छल कपट करता है, वो सबका जिंदगी अच्छे से जी रहा है। मतलब उन लोग सत्यवादी लोगों का शोषण करते हैं। कौन? पाखंडी लोग, बेईमान लोग। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए बी सी तीनों, option number D. Next question है, ई दुनिया के विचित्र खेल कविता के मुताबिक ई दुनिया के शान मान इज्जत प्रतिष्ठा ककर गोड़ चूमे? कि ये दुनिया के विचित्र खेल के अनुसार जो दुनिया का शान है, मान है, इज्जत है, प्रतिष्ठा है, वह किसके कदम को चूमती है? ऑप्शन में जो लुटे ठगी में माहिर हवे है, जो सच्चाई के संग ईमानदारी से काम करे है, खेतीहर मजदूर सबके, काम खाए वाला लोग सबके, कम खाए वाला लोग सबके। तो ये इसका सही आंसर होगा जो लूटे ठगे में माहिर है वही लोग को सारी सुख सुविधा मिलता है। जैसे नेता लोग इतना ठगते हैं, बेईमानी करते हैं और पूरा ऐश मौज करते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ओकर गोड़े विश्व सुंदरी लगवे चंदन तेल से कवि की तात्पर्य है? मतलब उसके पैर में विश्व सुंदरी जो है चंदन तेल लगाती है। ऑप्शन में है विश्व विश्व सुंदरी बने खातिर चंदन तेल के लेप लगवे टा जरूरी है के, ये तो होगा नहीं। ईमानदार आदमी के सुंदरी सब बड़े प्रेम करो हथिन, ये भी नहीं होगा। ठीक है, ये सुंदरी जन जनिक चरित्र में बढ़ायल रहे, ये भी नहीं होगा। जो लूटे ठगे में माहिर हवे सभे किस्म के सुख सम्मान पावे, ये इसका सही भाव है कविता के अनुसार। ऑप्शन नंबर डी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ई जगते तोर ठोर नाय ई कविता में कवि की कह, कहे खोजल हत? मतलब इस जगत में तुम्हारा कोई स्थान नहीं है, इस कविता के माध्यम से कवि क्या कहना चाहते हैं? ऑप्शन में कोनो सुंदरी मीठा हंसी में पागल आदमी बेकार हो जा है, ये तो होगा नहीं। जोगी सन्यासी सबके कहीं ठोर ठेकान ना रहे, ये भी नहीं होगा। मनुशाली संवेदना और सुंदर बोझ से हीन मनुष्य कहीं मान पहचान न, भगवान के बोलवा भेल बाद ही दुनिया और फिर ठेकान न रहे, ये भी नहीं होगा। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ई जगते तोर ठोर नाय ई कौन तरु के कविता हक है? मतलब यह किस तरह का कविता है? ऑप्शन में छायावादी, रहस्यवादी, भाववादी, यथार्थवादी। तो यह जो है आपका छायावादी कविता है। आपको मालूम होगा आखिरी गीत में मैक्सिमम कविता छायावादी पर आधारित है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, गावे गावे तोर नामे शोर नाय तभी तो तोर जीवन रातिक भोर नाय के भावार्थ बताओ। ऑप्शन में है जकर नाम के चर्चा ना हवे तकर कोनो खर्चा ना हवे, कोनो ना हवे के और ना पहचान मिले के, किस्मत फूट जाए के, समझदारी ना रहे सब बेकार हवे के। तो इसका सही आंसर होगा कोनो नाम हवे के और ना पहचान मिले के। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है समझदारी ना रहले सब बेकार हवे के। ऑप्शन में करुण रस, वियोग रस, अजगुत रस, सूचलांखन या फिर शांत रस। तो समझदारी ना रहले सब बेकार हवे के या जो है अजगुत रस के अंतर्गत में आता है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। तो I hope सारे क्वेश्चंस बहुत अच्छे से आपको क्लियर हो गए होंगे। और इसमें लगभग हंड्रेड प्लस क्वेश्चन बचा हुआ है, उसे हम डिस्कस करेंगे बारी बारी से। ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट सीरीज के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, thank you.